बहुत समय पहले की बात है एक गुफा में एक व्यक्ती रहता था वह एक जॉंबी था फिर एक दिन दो दोस्त रात को जंगल की रास्ते से गुजर रहे होते हैं अरे भाई सुरेश मुझे लगता है हमने इतनी रात को इस जंगल का रास्ता चुनकर बहुत बड़ी गलती कर दी क्यों क्या हुआ ऐसा क्यों बोल रहे हो अरे भाई ये वही जंगल है जहां वो जॉंबी रहता है तुम्हें पता है अगर वो किसी को काट ले तो वो भी उसके जैसा बन जाता है तब भी उन्हें अजीब अजीब सी आवाजे सुनाई देने लगती है राजु भाई ये कैसी आवाजे हैं कहीं ये वो जॉंबी तो नहीं तब भी वह आवाजे तेज हो जाती है और उन्हें सामने से कोई आता हुआ दिखाई देता है अरे भाई सुरेश ये तो वही जॉम्बी है भागो यहां से अगर इसने हमें काट लिया तो हम भी इसके जैसे बन जाएंगे फिर वे दोनों भागने लगते हैं अरे भागो रे ये आदम खोर हमारे पीछे पड़ गया कोई हमारी मदद करो कोई तो हमें बचाओ अरे मर गया रे अरे भाई राजू मेरे लिए रुको मैं गिर गया हूँ मेरी मदद करो अरे इयार सुरेश जल्दी उठो और भागो वहाँ से राजु भाई लगता है, मेरी टांग तूट गई है, मैं उठ नहीं पा रहा हूँ, तुम्हें मेरी मदद करने वापस आना पड़ेगा, अरे मर गए रे, अब क्या करूँ, अगर इसकी मदद करने गया, तो आज ये मुझे भी मरवाएगा, अरे सुरेश भाई, पीछे देख अगर मैं इसे बचाने गया, तो मैं भी इसका शिकार बन जाऊंगा, मुझे माफ करना भाई, मैं तुम्हारी मदद नहीं कर पाऊंगा, इतना बोल कर राजु वहाँ से भाग जाता है, अरे भागो रे, अपनी जान बचा के भागो, अरे डरपोग, अपने दोस्त को छोड कर भाग रहा है, फिर बच जॉंबी सुरेश को काट लेका है, अरे मर गया रे, इसने तो मुझे काट लिया, तेरा नास मीटे, ये तुने क्या कर दिया, अरे, अब क्या होगा, मैं बहुत दिनों से है, अपने आपको अकेला महसूस कर रहा था, अब तू भी मेरे जैसा बन जाएगा, है, भगवान, मुझे इसके जैसा नहीं बनना, कृपा करके मेरी मदद करो, तेरी मदद करने वाला, तेरा दोस्त तो, तुझे यहाँ अकेला छोड़ कर भाग गया, अब चिलाने से कोई फाइदा नहीं, मेरा जहर तेरी नसों में पहुँच गया है, बस थोड़ी देर में तू भी मेरे जैसा बन जाएगा, अरे, ये मुझे क्या हो रहा है, फिर देखते ही देखते सुरेश भी जॉम्बी बन जाता है, चलो मेरे साथ, आज से तुम मेरे साथ मेरी गुफा में ही रहोगे, फिर वे दोनों गुफा की तरफ चल देते हैं, मुझे बहुत भूख लगी है, क्या तुम्हारे पास कुछ खाने को है, मैं अभी लेकर आता हूँ, फिर वे जॉम्बी जाता है और अपनी गुफा से कुछ खाने को लाता है, लो ये खाओ, इसे खाने में तुम्हें बहुत मज़ा आएगा, अरे मर गए रे, ये तो किसी की टांग है भाई, तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया, मैं ये नहीं खा सकता, अब तुम्हें एक जॉम्बी हो, तुम्हें ये सब ही खाना पड़ेगा, नहीं नहीं, मैं मर जाओंगा, लेकिन ये सब नहीं खाओंगा, तुम्हारी जैसी मर्जी, तुम्हें नहीं खाना है, तो मत खाओ, फिर इतना बोल कर वह अपनी गुफा में सोने चला जाता है, वहीं दूसरी तरफ राजु भागता भागता अपनी घर पहुँच जाता है, आज तो बाल-बाल बच गया, उसकी आवाज सुनकर उसकी पत्नी बाहर आती है, अजी, आपको क्या हुआ, आप इतने डरे हुए क्यों हो, निर्मला, आज तो मैं बाल-बाल बच गया, मैं और सुरेश जंगल के रास्ते से घर की ओर आ रहे थे, तब ही उस जॉम्बी ने हम दोनों के उपर हमला कर दिया, और भागते भागते सुरेश वहीं गिर पड़ा, मैं तो वहाँ से भाग आया, लेकिन सुरेश को जॉम्बी ने अपना शिकार बना लिया, तुम शुक्र करो कि आज तुम्हारा पती सही सलामत घर आ गया, लेकिन ये आपने ठीक नहीं किया, आपको अपने दोस्त की मदद करनी चाहिए थी, लगता है तुम मुझे सही सलामत देखकर खुश नहीं हो, तुम क्या चाहती थी, उसकी जान बचाने के चकर में, मैं अपनी जान गवा देता, मैं इतना मुर्क नहीं हूँ, फिर उसकी बीवी गुसे में अपने कमरे में चली जाती है, वहीं दूसरी तरफ, भूक के मारे सुरेश की जान निकल रही होती है, क्या खाऊं, भूग के मारे तो मेरी जान निकली जा रही है राजु भाई अगर तुम चाहते तो तुम मुझे बचा सकते थे तुमने मुझे धोका दे कर ठीक नहीं किया इसकी सजा तुम्हें जरूर मिलनी चाहिए फिर वह गुस्से में अपनी गुफा से निकलता है और सीधा राजु के घर के बाहर पहुँच जाता है ए राजु दर्वाजा खोल देख तेरा काल तुझसे मिलनी आया है अजी ये कौन है जो इतनी जोर जोर से दर्वाजा पीट रहा है ए डरपोक राजु दर्वाजा खोल मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा अब मैं तुझे भी अपने जैसा बनाऊंगा अरे मर गयरे ये तो सुरेश है ये तो आप जोंबी बन गया है फिर वे दोनों खिड़की से जांक कर देखते हैं तो उन्हीं वहाँ सुरेश दिखाई देता है वह उसे देख कर बहुत डर जाते हैं हे भगवान ये कहां से आ गया अजी ये तुम्हारे लिए ही यहां आया है अब मैं क्या करूँ ये मुझे भी अपने जैसा बना देगा वही दूसरी तरफ वह जोंबी सुरेश को गुपा में ना पाकर परिशान हो जाता है फिर वह भी उसकी तलाश करता करता गाउं में पहुच जाता है अरे तुम अकेले ही शिकार पर निकल आए तुम चा अकेले ही इसे चट करना चाहते हो चलो इसे मिल कर खाएंगे फिर वह जॉंबी जूर जूर से दर्वाजे को पीठने लगता है ए डर्वाजा खूल उस दिन तो तु मेरे हाथ से बच गया था लेकिन आज तो मैं तुझे कच्चा ही खा जाऊंगा हे बगवान अब क्या करें अगर ये दर्वाजा तोड़ कर अंदर आ गए तो हम दोनों को मार देंगे नहीं नहीं मैं अपनी वजह से तुम्हारी जान खत्रे में नहीं डालूँगा तुम अंदर चली जाओ मैं खुद ही बाहर जाकर अपने आपको इन्हें सौप दूँगा ए डर्वाजा लगता है तु ऐसे बाहर नहीं आएगा मुझे ये दर्वाजा तोड़ना ही पड़ेगा कृपा करके रुख जाओ दर्वाजा मत तोड़ो मैं बाहर आ रहा हूँ फिर वा खुदी बाहर निकल जाता है उसके सामने उसका दोस सुरेश और वा जॉंबी खड़े होते हैं अरे ये तो बहुत हटा कटा है इसे खाने में तो बहुत मज़ा आएगा मेरे दोस्त सुरेश मुझे माफ कर दो मैं उस दिन तुम्हारी मदद नहीं कर पाया मैं तुम्हें उस हालत में छोड़ना नहीं चाहता था लेकिन मैं मजबूर था और मुझे वहां से भाग ना पड़ा और मेरी वजह से आज तुम्हारी ऐसी हालत हो गई है हो सके तो मुझे माफ कर देना अब तुम चाहो तो मुझे मार कर खा सकते हो देर किस बात की है मैं अभी इसका काम तमाम कर देता हूँ रुको रुको ये मेरा दोस्त है मैं इसकी जान नहीं ले सकता तुमने मुझे जॉम्बी बनाकर मेरे शरीर को तो मार दिया है लेकिन मेरी आत्मा अभी जिन्दा है मैं तुमें किसी का शिकार नहीं करने दूंगा अच्छा तेरी इतनी हिमाद रुक तुझे अभी मजाचा खाता हूँ राजू भाई तुम घर के अंदर चले जाओ मैं इसको रोकता हूँ फिर वे दोन्यों आपस में लड़ने लगते हैं वह बहुत देर तक लड़ते रहते हैं सुरेश भाई मुझे लगता है ये जॉम्बी तुमसे कहीं ज्यादा ताकतवर है तुम इसे हरा नहीं पाओगे लेकिन वो जरूर हरा सकते हैं तो किस की बात कर रहा है कौन है जो मुझे हराएगा ए चोड़ मुझे नहीं चोड़ूंगा बस कुछ ही पलो में सूर्य देव निकलने वाले हैं फिर तेरी खैर नहीं वो जॉम्बी आकाश में देखने लगता है वो बहुत डर जाता है अरे बेवकूफ क्या तो ये भी भूल गया कि अब तू भी एक जॉम्बी है सूरज की रोशनी से मेरे साथ साथ तू भी जलके राख हो जाएगा हा जानता हूँ मुझे मरने से डर नहीं लगता वैसे भी ऐसी जिन्दगी किसी काम की नहीं है लेकिन कम से कम मरने से पहले एक अच्छा काम तो करके जाऊंगा तभी आकाश में सूरज निकलाता है और वो दोनों जलने लगते हैं फिर वे दोनों जलकर राख में बदल जाते हैं और इसी तरह एक दोस्त अपने दोस्त की जान बचाने के लिए खुद की जान कुर्बान कर देता है और दोस्ती की मिसाल पेश करता है